हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Glam Ayurveda की नई वीडियो में। हमारी आज की ये वीडियो चिपचिपा पानी निकलने की बीमारी के बारे में है। ये बीमारी आजकल ज़्यादातर लोगों में पाई जाती है। ये बीमारी होने के कई कारण हैं। आइए पहले इस बीमारी के कुछ कारणों के बारे में जान लेते हैं। क्या आपको पेशाब में जलन होती है? क्या आपके मसाने में गर्मी रहती है? क्या आपको पेशाब बार बार आता है? क्या आपको swapandosh बार बार होता है? दोस्तों, चिपचिपा पानी निकलने से आपकी हड्डियां कमज़ोर पड़ने लगती हैं। हड्डियों में कैल्शियम की मात्रा कम होने लगती है। हड्डियों से कट कट की आवाज़ आने लगती है, जिसके कारण हड्डियां आपस में घिसने लगती है और आपका शरीर भी कमज़ोर पड़ने लगता है। शरीर में कई तरह के बदलाव आने लगते हैं। लिंग में तनाव आना कम हो जाता है। आपकी सेक्स करने की इच्छा कम होने लगती है। आपका लिंग छोटा पड़ने लगता है। आप परेशान रहते हैं कैसे आपको चिपचिपा पानी आना बंद हो और आप फिर से अपने पार्टनर के साथ पूरी तरह सेक्स का आनंद ले सकें। इस बीमारी से बचने के लिए आपको कुछ गंदी आदतें छोड़नी होंगी। लड़कियों से फ़ोन पर गंदी बातें करनी बंद करनी होंगी। पोर्न वीडियो देखना भी बंद कर देना है। अपने मन में गंदे विचार न रखें। गंदी किताबें पढ़ना बंद कर दें। hasthmathun की गंदी आदत बंद कर दें। सभी तरह की गंदी चीज़ों से दूर रहें। आइए अब आपको बताते हैं चिपचिपे पानी की बीमारी में क्या नहीं खाना चाहिए। सबसे पहले अपना पेट ठीक करें। अगर आपका पेट ठीक नहीं है तो आप पर कोई दवाई भी असर नहीं करेगी। खट्टी चीज़ों का परहेज रखना चाहिए। तली भुनी चीज़ें नहीं खानी चाहिए। अचार बिल्कुल भी नहीं खाना चाहिए। बर्गर, पिज़्ज़ा, मोमोज, चाउमीन नहीं खाना चाहिए। मसाले वाला भोजन कम कर देना चाहिए। दोस्तों, चिपचिपा पानी आना एक बड़ी गंभीर समस्या है। इस समस्या से बचने के लिए हम आपके लिए लाए हैं एक ऐसी आयुर्वेदिक दवा जिसका नाम है safoof muqawwi. safoof muqawwi एक ऐसी आयुर्वेदिक दवाई है जिससे बहुत लोग फ़ायदा उठा चुके हैं। safoof muqawwi कीमती आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों से तैयार की जाती है। दोस्तों, ये दवाई कई चीज़ों में फ़ायदा करती है, जैसे चिपचिपे पानी का आना रोकती है, वीर्य को घड़ा करती है, dhaat का आना रोकती है, आपके शरीर से कमज़ोरी को दूर करती है। दोस्तों, ये दवाई 10 से 15 दिन में अपना असर दिखाना शुरू कर देती है। अगर आप भी safoof muqawwi लेना चाहते हैं, आप नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक करके ऑर्डर कर सकते हैं या स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर संपर्क करें। ऐसी ही सेहत और जानकारी से जुड़ी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें।